मिस्टर बहल, आपके क्लाइन्ट आज आने वाले हैं या नहीं? I'm so sorry, Your Honor. वो, वो, वो कहीं फस गए हैं. फस तो हम गए हैं आपका केस लेके. हर वक्त आपके क्लाइन्ट का कोई न कोई नया बहाना होता है. वैसे आज क्या बहाना है? Actually, Your Honor, उनका accident हो गया है. पिछली बार आपने कहा था कि उनको 104 डिगरी बुखार है. और next day, पेज 3 में उनकी फोटो आई थी. जिसमें, वो 104 डिंग्स डाउन लग रहे थे. So, are you sure उनका accident हो आ है? I'm sure he's on his way, Your Honor. Sorry, sorry, Your Honor. मेरा accident हो आथा. But I'm here now. Are you sure? I was almost killed, Your Honor. Anyway, let's not waste time. अब विल आये हैं? Sorry, Your Honor. विल मेरे बास नहीं है. अगर विल लाता, तो यहां टाइम पर नहीं पहुचता. Just a minute. I've had enough. अगर मेरा बस चलता, तो मैं ये केस इसी वक्त Mr. Bajaj के फेवर में रूल कर देती. लेकित कानून कहता है, कि मुझे आपको और एक मौका देना होगा. अगर कल सुबेश साड़े ग्यारा बचे तक आप विल लेकर यहां नहीं पहुचे, तो मैं ये केस Mr. Bajaj के फेवर में रूल कर दूंगी. अगर के फेवर में रूल कर दूंगी. अगर के फेवर में रूल कर दूंगी. एक बिमार आपमी ने मर्ते होए साइंखी थी. तो जो भी पूछना है उसे जा कर पूछो. मुझे मत पूछो. कि लाव भी एक पूछना है. अब बताने को बिते बारे में. आप दोना बताने को बिते बारे में. उस टाक्सी वाले को कुछ करना पड़ेगा. जो वो आसानी से देने वाला नहीं है. या तो वो बहुत पैसे चाहता है, या तो वो बिल्कुल पागल है. मुझे सिर्फ अपनी चाबी से मतलब है. बागी तुम चानो, शिफ. डू अट याव तू. क्या कर रही है तुम? जा रही हूं अपने घर. जान से देख, ये तुर अपना घर है. ये सब उस चिकने की वज़े से तुन आराज है. मेरी गलती नहीं है कुछ. गलती नहीं है तुम्हारी. रगु तुमने मुझे बताया क्यूने तुम टैक्सी चलाते हो? मैं तुम्हें परेशान नहीं करना चाहता था. अच्छा. इसलिए सारी परेशानी अपने सर पे ले ली. तुम पहले से ऐसे ही हो. गलती करते हो लेकिन मानते नहीं हो. पता चल गया ना? टैक्सी चलाता हूं. अब मैं इंशुरंस बेचता हूं, टैक्सी चलाता हूं, डांस बार में नाचता हूं, क्या फर्क पड़ता है? कोई फर्क नहीं पड़ता हूं. मेरा रिष्टा तो तुम्हारे नाम के साथ है, सिर्फ काम के साथ कोई रिष्टा नहीं है. तो फिर जगड़ा किसी बात का है? जगड़ा इस बात का है, रगो, कि तुमने मुझसे जूट बोला. मैं, मैं उस पराय आदमी से लड़ रही थी. कि मेरे पती को मुझसे ज़्यादा कोई नहीं जानता. तुमने मुझे जूटा साबित कर दिया. गल्ती हो गई, आगे से नहीं होगा. सच तो यह है कि मैं सज बताने यहां आया था, लेकिन वो हरामी पहले से मेरी जनम पत्री सुना रहा था तुझे. तो उसे देखकर तुम भाग गए है? हाँ. चलो हटो. है सुन, सुन, देख, एए, मैं तुझसे प्यार करता हूँ, तु ऐसे नहीं जा सकती. तुम मुझसे प्यार करते तो मुझसे जूट नहीं बोलते, मुझे मारते नहीं तुम. एए, कब मारा तुझे? जब तुने कहाँ तेरे बाप से पैसे लूँ, उसके साथ काम करूँ. तु समझते हैं का मैं किसी काम के लायक नहीं हूँ. और कितनी बार मारा, एक बार भी मारा? बात का बतंगड बना रही है. तुम्हारी मुश्किल यही है कि तुम्हें लगता है, तुम्हें मदद करने वाला, तुम्हें अपने से छोटा समझता है. तुम बाकी दुनिया से मदद ले सकते हो, लेकिन मेरे पिता जी मदद करना चाहेंगे तो नहीं. तु किस बात से परिशान है? मैं शराब पिता हूँ, तेरे बाप से पैसे नहीं लेता, टक्सी चलाता हूँ, किस बात से नाराज है? तुम्हें ना बात करना ही बेकार है. ए, सुनना, मैंने कहा ना, I love you. नहीं, रगू, तुम मुझसे प्यार नहीं करते. क्योंकि तुम अपने आप से प्यार नहीं करते. तुम खुद से खुश नहीं हो, इसलिए तुम हमें खुश नहीं रख सकते. तुम्हें लगता है पूरी दुनिया तुम्हें परिशान करते हो रोज दारूपी कराते हो और हम तुमसे डरते रहते हैं कि पता नहीं किस बात पर कब तुम जगड़ा करोगे बात करते हो तो करेले से भी कड़वी सुबह उठते हो तो लगता है जंप पे जा रहे हो आजकल तो शरम आती है मुझे अपने आप पे जब मैं रिशब से कहती हूँ कि रिशब अपने बाप जैसा मत बन्द बहुत हो गया है बहुत हो गया जाना है ना जाओ जा तू, जा, वापस यही आएगी, कडवे करे लेके बास, जा तू जा, चल, जा जा, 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 तू, जा, यही आहेँ, जा, जा. झाल झाल